वेरी गुड इवनिंग मित्रों। उत्तर प्रदेश ASSISTANT PROFESSOR 30 तारीख से परीक्षा शुरू हो रही है। तो एडमिट कार्ड के साथ बहुत सारे बच्चों के पास जो है ये महत्वपूर्ण अनुदेश, इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस नहीं मिले हैं। ये पेज अलग से इसका प्रिंट निकालना पड़ रहा है। तो आइए हम जिन बच्चों के पास ये प्रिंट आउट नहीं निकल पाया है उसको हम बता दें कि परीक्षा तिथि को जो आप जानते ही हैं कि परीक्षा तिथि 30 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। आपको सेंटर पे 60 मिनट पहले, 60 मिनट्स पूर्व परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होना है। पहला, 30 मिनट पूर्व आपको प्रवेश में, प्रवेश सिटिंग प्लान के अनुसार आपको कक्ष में प्रवेश की छूट मिलेगी 30 मिनट पहले। 60 मिनट पहले आप परीक्षा केंद्र पर उपस्थित हो जाएँ। दूसरा कि अगर प्रवेश पत्र में कुछ त्रुटि हो तो तत्काल आयोग को सूचित कर संबंधित त्रुटि का जो है निवारण या निराकरण अवश्य करा लें। अगला है, परीक्षा संबंधी किसी प्रकार की अगर जानकारी आपको परीक्षा आरंभ होने से पूर्व ही केंद्राध्यक्ष से प्राप्त करनी होगी, आप कर सकते हैं। अगला है, ओएमआर शीट पे महिला अभ्यर्थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, महिला अभ्यर्थी जो है बाएँ हाथ के अंगूठे और पुरुष अभ्यर्थी जो है वो दाएँ हाथ के अंगूठे का निशान जो है निर्धारित स्थान पे लगाएँगे, ये याद रखिएगा। प्रवेश पत्र के साथ, प्रवेश पत्र के साथ अतिरिक्त पहचान पत्र के रूप में निर्वाचन कार्ड या आधार कार्ड या पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस ये आप साथ में ले जा सकते हैं। बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि काला पेन जो है आपको अपने साथ ले जाना है। काले पेन से ही सारी चीज़ें भरिए, रिटर्न का काम भी काले पेन से ही करें। और गोला जो करना है, गोले में जो काले किए जाते हैं, काला काला रंग भरना पड़ता है, उसको आपको काले पेन से ही करना है। नीला पेन आप इस्तेमाल न करें, ये वर्जित है। आप ओएमआर शीट पे जो ब्लैंक्स हैं, जो गोले हैं, उनको किसी इरेजर या नाखून या ब्लेड या सफ़ेद तरल पदार्थ से उस पे उसको न लगाएँ। मतलब कि आप इरेजर वगैरह या ब्लेड वगैरह से आप उसको मिटाने की कोशिश न करें, अन्यथा आपकी जो ओएमआर शीट है वो उसका मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। अगला है कि आपके कक्ष में कॉपी, किताब, कागज़, मोबाइल, पेन, यहाँ तक कि घड़ी, कैलकुलेटर तो ठीक है, मोबाइल फ़ोन भी ठीक है, लेकिन घड़ी भी आपको नहीं ले जानी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और आपके जो बुकलेट, टेस्ट बुकलेट मिलेगा, उस पर जो अंतिम पृष्ठ है उसको, उस पर आप रफ का काम कर सकते हैं। परीक्षार्थी जो है वो परीक्षा प्रारंभ होने से 30 मिनट बाद ही लघु शंका या शौचालय या जहाँ जाना है जा सकते हैं। लघु शंका या शौचालय आप 30 मिनट के बाद ही जा सकते हैं, परीक्षा शुरू होने के 30 मिनट के बाद। ओमार शीट जो आपको मिलेगी, उसका जो ओमार शीट है उसमें जो प्रतियां होंगी वो आपको अपने से नहीं लेना है, उसको जो है आप कक्ष निरीक्षक को दें और कक्ष निरीक्षक ही आपकी वाली प्रति को निकाल करके आपको देगा। दृष्टिबाधित अभ्यर्थियों के लिए ये खास निर्देश है कि वे अपने सुविधा अनुसार किसी को अपने साथ लेखक के रूप में ले जा सकते हैं, बशर्ते उनकी जो शैक्षिक योग्यता हो होगी वो इंटरमीडिएट से अधिक नहीं होनी चाहिए। यानी जो दृष्टि बाधक बाधित अभ्यर्थी हैं, जो दृष्टिबाधित अभ्यर्थी हैं, वो अपने साथ जिस व्यक्ति को ले जाएँ, ले जाएँगे, उनकी शैक्षिक योग्यता जो है इंटरमीडिएट से अधिक नहीं होनी चाहिए। और तो यही सब इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। एक अगला पेज में भी ये थोड़ा सा दिया है, देख लें कि वैश्विक महामारी कोविड 19 के वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र आपको ले जाना है। ये आपको वहाँ दिखाना पड़ेगा, तभी आपको वो छूट देंगे। तो ये जो है महत्वपूर्ण निर्देश हैं जो आयोग ने जारी किए हैं, आपको इन निर्देशों का पालन करना होगा। तो उम्मीद है कि आप सब समझ गए होंगे। अगर कुछ समस्या होगी तो आप ज़रूर जो है वो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे और हम उसका उत्तर देने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।